नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 10 हिंदी की हमारी वर्कशीट नंबर 87 यानी कि कार्यपत्रक संख्या सतासी को। यह आपकी 9 फरवरी 2022 की वर्कशीट रहेगी और आज की इस वर्कशीट में हम अपना हिंदी का पाठ माता का आंचल पढ़ना जारी रखेंगे। इस पाठ के लेखक है शिवपूजन सहाय जी। शिवपूजन सहाय जी अपनी बचपन की उम्र में अपने बचपन को याद करें। इस पाठ के द्वारा लेखक अपने बचपन की कुछ यादों को, कुछ कहानियों को, कुछ किस्सों को, कुछ मनमानियों को, कुछ शैतानियों को हमारे साथ साझा करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की। प्यारे बच्चों, पिछले कार्यपत्रक में जो माता का अंचल कहानी है उसमें हमने देखा कि कैसे पिता और पुत्र है वो बचपन में जब भोजन करते हैं तो आपसी प्रेम को प्रदर्शित करते हैं, कैसे वो कई खेल, कई प्रकार के खेल है वो आपस में खेलते हैं, किस तरीके से पिता है वो बच्चे को खुश रखने का हर संभव प्रयास करते हैं। साथ ही साथ हमने पढ़ा था, समझा था और जाना था कि कैसे जब भोजन खिलाया जाता तो माता को लगता कि पिता है वो अपने बच्चों को ठीक से भोजन नहीं खिला पा रहे। माता को लगता है कि बच्चा है वो पूरे भरपेट है, खाना नहीं खा पा रहा है, और माता को लगता है कि अगर ऐसे ही चलता रहा, बच्चा ऐसे ही खाना खाता रहा तो वो कमज़ोर हो जाएगा, और अगर वो कमज़ोर हो जाएगा तो भविष्य में आने वाली चुनौतियों का कैसे सामना करेगा। और इसी बात को लेकर के हालांकि बच्चे का पेट भरा होता है और माँ उसको दोबारा से फिर से खाना खिला देती है। आज की इस वर्कशीट की बात करें तो आज की इस वर्कशीट में हम पढ़ेंगे कि ग्रामीण पृष्ठभूमि में बचपन में बच्चों का जीवन किस प्रकार से आगे बढ़ता है और माता-पिता द्वारा किस प्रकार उनसे लाड प्यार किया जाता है। तो चलिए इस अंश को पढ़ेंगे और इस अंश को पढ़ने के बाद इसी पर आधारित रहेंगे हमारे कुछ आसान से प्रश्न जिनको हमें हल करना है। तो यह कहे वही धात जो दही भात है, शांति और अलग-अलग, यानी कि जो माँ है अब वो बच्चे को अपने हाथों से खाना खिलाना चाहती है, क्योंकि माँ को संतुष्टि, तृप्ति तभी होती है जब वो बच्चे को या तो अपने सामने बिठा करके खाना खिलाती है या फिर अपने हाथों से खाना खिलाती है। अब यही बात कह करके कि मेरा बच्चा है वो भूखा रह गया, तुम तो कमज़ोर हो जाओगे, और वो दही भात है वो तैयार करती है और अलग-अलग तोता, मैना, कबूतर, हंस, मोर आदि के बनावटी नाम से कोर बनाकर यह कहते हुए खिलाती जाती है कि जल्दी खा लो नहीं तो उड़ जाएंगे, और पर हम उन्हें इतनी जल्दी उड़ा जाते थे कि उड़ने का मौका ही नहीं मिलता था। यानी कि माँ क्या करती है कि वो दही भात शांति है और बच्चे को कोर खिलाती है, बड़े-बड़े कोर खिलाती है, क्योंकि जैसे उसने अपने पिता को देखा था कि जो लेखक के पिता है वो उनको छोटे कोर खिलाता है तो माँ को लगता है कि ये तो भूखे रह जाएंगे बच्चे, इसलिए वो बड़े-बड़े कोर खिलाती है। और बड़े-बड़े कोर खिलाती है तो वो पक्षियों के नाम लेती है कि ये तोता है, ये मैना है, ये कबूतर है, और बच्चों कहते हैं कि जल्दी खा जाओ वरना ये उड़ जाएगा, और बच्चा उसको जल्दी जल्दी खा जाता है। यानी कि प्यार से दुलारते हुए इस तरीके से उसे अच्छा खासा दोबारा से भोजन करवा देती है। जब हम सब बनावटी चिड़ियों को चट कर जाते, चट कर जाना मतलब सब खा जाना, जब वो बनावटी चिड़िया मतलब सब भोजन को वो खा जाते थे अच्छे से, तब बाबूजी कहने लगते थे अच्छा अब तुम राजा हो, जाओ खेल लो। यानी कि जब पेट भर जाता था तो उनको उनके पिताजी, उनके बाबूजी उनको कहते थे कि ठीक है आप राजा बन गए हो, ताकतवर हो गए हो, बलशाली हो गए हो, अब जा कर के खेल लो।
बस हम उठकर उछल कूदने लगते और उसके बाद जितने भी बच्चे होते थे वो आसपास के बच्चे या घर के जो बच्चे थे वो उछल कूद करने लगते थे। गाँव में जो परिवेश होता है वो थोड़ा सा अलग होता है शहरों की तुलना में। वहाँ पर एक जो आसपास के घर होते हैं, जो गली होती है, जो मोहल्ला होता है, वो सभी बच्चे सुबह और शाम या फिर जैसे संडे हो गया, रविवार हो गया, तो उस समय वो एक साथ मिल कर के खेलते हैं, उछल कूद करते हैं और उनको कोई रोकता या टोकता नहीं है। जैसे कि हमारे शहरों में होता है। शहरों में क्या होता है कि बच्चे एक घर के एक ही घर में दुब के रहते हैं। आमतौर पे जैसे फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर या ग्राउंड फ्लोर के बच्चे तो वो भी आपस में मिल करके धमाल नहीं करते। अगर वो धमाल करते हैं तो भी उनको टोक दिया जाता है कि आप शोर क्यों कर रहे हो। वहाँ पर ऐसी रोक टोक नहीं होती। तो जब बाबूजी उन्हें कहते कि अच्छा तुम अब राजा हो, पेट भर गया, बलशाली हो गए हो, अब जाओ खेल लो, तो सारे बच्चे उठ करके आसपास उथल जो उछल कूद है वो करने लगते थे और फिर रस्सी में बंधा हुआ काठ का घोड़ा लेकर के नंग धड़ंग बाहर गली में निकल जाते थे। नंग धड़ंग मतलब कि कुछ पहना है नहीं पहना है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। सारे बच्चे वो काठ का घोड़ा लेकर के गली में निकल जाते थे। वहाँ पे कुछ और बच्चे मिल जाते थे और वहाँ वो सब के साथ मिल करके मस्ती किया करते थे। मिट्टी में भी खेल लेते हैं, कभी-कभी आपस में झगड़ भी लेते हैं, कभी-कभी चोट भी लग जाती है, लेकिन उन चीज़ों की उतनी ज़्यादा चिंता गाँव में ग्रामीण परिवेश में नहीं की जाती। जब कभी मैया अचानक हमें पकड़ पाती तब हमारे लाख छटपटाने पर भी एक चुल्लू कड़वा तेल हमारे सर पर डाल ही देती थी। कभी-कभी ऐसा होता था कि जो मैया है, माता जी है, उनकी छापा मार कार्रवाई करती थी। जब वो गली में खेल रहे होते थे तभी मैया आ जाती थी और वो छटपटाती थी छुड़ाने के लिए कि हमें नहीं जाना है, घर में नहीं जाना है, हमें कुछ और नहीं करना, हमें खेलने दो। लेकिन माँ थी, कहाँ छोड़ने वाली थी। उनके सर के ऊपर एक चुल्लू कड़वा तेल, जो गर्म तेल जिसको बाद में ठंडा किया जाता, उस तेल को डाल दिया जाता था। किसके लिए? मालिश करने के लिए। हम रोने लगते थे, यानी कि बच्चे रोने लगते थे, बाबूजी उस पर बिगड़ खड़े होते थे। यानी कि बाबूजी बिगड़ खड़ा होना मतलब थोड़े से नाराज़ होते थे कि बच्चों को क्यों तंग किया जा रहा है, बच्चों को खेलने दो। इस तरीके से वो अपना प्यार दर्शाते थे। पर वह हमारे सिर में तेल बोत कर हमें उबट कर ही छोड़ती थी। यानी कि वो उनके सर में जो तेल लगाया उसको ठीक तरीके से मालिश करने के बाद ही मैया उनको वापस खेलने के लिए छोड़ती थी। फिर हमारी नाभि और लिलार में काजल की बिंदी लगाकर चोटी गूंथती और उसमें फूलदार लट्टू बांधकर रंगीन कुर्ता टोपी पहना देती थी। और जब उनको नहला करके तैयार किया जाता था, कैसे तैयार किया जाता था कि उनकी नाभि में, उनके लिलार मतलब माथे पर काजल की बिंदी लगाई जाती थी, उनकी बाल बड़े बड़े होते थे लेखक के बचपन में, तो उनकी चोटी गूंथती थी और उसमें फूलदार लट्टू बाँध देती थी और रंगीन कुर्ता टोपी उनको पहना देती थी। हम खासे कन्हैया बनकर बाबूजी की गोद में सिसकते सिसकते बाहर आते थे। यानी कि वो एक तरीके से जैसे कन्हैया की आपने तस्वीर देखी होगी तो उसी तरीके से उनको बना दिया जाता था। और उसके बाद वो थोड़े से नाराज़ हुए, थोड़े से सिसकते हुए अपने बाबूजी के पास चले आते थे और उन्हीं की गोद में, उन्हीं के सहारे फिर वो कोशिश करते थे कि हम बाहर खेलने के लिए दोबारा से निकल जाएं। तो ये हमने एक और किस्सा पढ़ा।
कि कैसे लेखक को बचपन में खाना खिलाया जाता था, चिड़ियों के बहाने, पक्षियों के बहाने, और किस तरीके से उन्हें बचपन में तैयार किया जाता था। तो चलिए अब हम बात करते हैं प्रश्नोत्तर की। आज की इस वर्कशीट पर आधारित कुछ आसान से प्रश्न दिए गए। तो यहाँ पर हमें कुल जो प्रश्न दिए गए पांच प्रश्न हमारे रहेंगे और उसके बाद दो हमारी गतिविधि यानी कि एक्टिविटी रहेगी। तो चलिए एक एक करके इन सभी प्रश्नों को हम हल करते हैं। तो यहाँ पर पहला जो हमारा प्रश्न दिया गया कि माता अपने पुत्र को किस प्रकार खाना खिलाती थी, यह हमें बताना है। ओके, तो माता भरा हुआ पेट होने पर भी अलग-अलग पक्षियों के नाम लेकर के दही चावल के बड़े-बड़े कोर मुंह में डालकर कहती थी कि जल्दी खा लो नहीं तो उड़ जाएंगे, और बच्चा उनके उड़ने से पहले ही खा लेता था। इस तरीके से यानी कि प्यार प्यार से वो अपने पुत्र को खाना खिलाती थी। उसके बाद सेकंड हमारा क्वेश्चन रहेगा, दूसरा हमारा प्रश्न दिया गया कि चट कर जाना, इससे आप क्या समझते हो, यानी कि इसका अर्थ क्या है। तो चट कर जाना एक प्रचलित हिंदी मुहावरा है जिसका अर्थ है सबका सब खा जाना। ओके, साफ कर देना बिल्कुल। उसके बाद थर्ड जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, तीसरा हमारा प्रश्न दिया गया कि भोजन समाप्त होने पर बाबूजी क्या करने को कहते, यह हमें बताना है। ठीक, तो भोजन समाप्त होने पर बाबूजी कहते कि अब तुम राजा हो, जाओ खेलो। ओके, उसके बाद चौथा हमारा प्रश्न दिया गया, चौथा प्रश्न है कि लेखक के अनुसार भोलानाथ बाबूजी की गोद में कन्हैया बनकर कब आते थे, ये हमें बताना है। तो भोलानाथ अपनी माता से सजने संवरने के बाद कन्हैया बनकर बाबूजी की गोद में आते थे, यानी कि उनकी माता जी थी, उनको तैयार करती थी, सजाती थी, संवारती थी। ओके, और उसके बाद वो कन्हैया बनकर के अपने बाबूजी की गोद में आते थे। उसके बाद पांचवा हमारा प्रश्न रहेगा, फिफ्थ जो क्वेश्चन दिया गया, पांचवा हमारा प्रश्न है कि ग्रामीण पृष्ठभूमि और वर्तमान शहरी पृष्ठभूमि के खेल में क्या परिवर्तन आया है, परिवार से बातचीत के आधार पर लिखना है। तो ग्रामीण पृष्ठभूमि के जो खेल वो खुले में खेले जाते हैं, खुले मैदान होते हैं, खुली गलियां होती है, जगह होती है, तो उसमें वो खेले जाते हैं जिसमें आस पड़ोस के सभी बच्चे शामिल होते हैं। जबकि शहरों की बात करें तो शहरों में आजकल बच्चे मोबाइल में ही घुसे रहते हैं या इंडोर गेम्स खेलना पसंद करते हैं। आमतौर पे आसपास के बच्चे कम ही इकट्ठे होते हैं, या तो एक ही परिवार के या एक ही घर के बच्चे हैं वो आपस में थोड़ी देर के लिए खेल लेते हैं। ये बदलाव है शहरी पृष्ठभूमि के बचपन में या खेलों में और ग्रामीण पृष्ठभूमि के बचपन और खेलों में। उसके बाद छठा हमारा प्रश्न रहेगा। छठा जो प्रश्न है वो गतिविधि हमारी एक्टिविटी है कि कार्यपत्रक से देशज या ग्रामीण शब्द चुन करके हमें लिखना है। उसके स्थान पर आप अपने बचपन में किन शब्दों का प्रयोग करते थे तो ये भी हमें लिखना है। तो जैसे चट करना, ओके, ये देशज शब्द है, इसका अर्थ होता है सब साफ कर देना, सब कुछ खा जाना। ओके, तो आप अगर दिल्ली वाले हैं तो दिल्ली में तो यही शब्द हम प्रयोग करते आए ना कि सब साफ कर दिया। ओके, और वहाँ देशी शब्दों में इसको चट कर जाना बोल देते हैं। ऐसे लिलार, जिसको हम बोलेंगे हिंदी में माथा, बिगड़ना जो ग्रामीण एक शब्द है तो इसको हम हिंदी में बोलते हैं कि नाराज़ हो गए, बिगड़ गए। ओके, तो हम यहाँ बोलते हैं कि नाराज़ हो गए। तो ये था हमारा छठा प्रश्न। उसके बाद सेवन्थ हमारा क्वेश्चन रहेगा, ये भी हमारी एक्टिविटी रहेगी, गतिविधि रहेगी हमें क्या बताना है कि भोजन के समय आपके माता पिता द्वारा बचपन में किस प्रकार लाड प्यार किया जाता था, याद करके हमें लिखना है। तो बचपन में मेरी माँ कभी शक्तिमान बनने का तो कभी खिलौने दिलाने का, कभी कभी टॉफियाँ दिलाने का तो कभी नानी के यहाँ या शहर ले जाने का बहाना करके खिलाती थी। हर रोज़ खाना मेरी पसंद का ही बनाया जाता था और सबसे पहले मुझे ही खिलाया जाता था। तो ऐसे ही कोई अगर आपके अनुभव है बचपन के तो वो भी हमारे साथ साझा किए जा सकते हैं। आज की इस वर्कशीट में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, आपकी class tenth social science, English और हिंदी, उसके बाद साइंस के भी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है चैप्टर वाइज, तो वो लगभग से रेडी हो रहे हैं। तो नेक्स्ट वीक से हम इनको पब्लिश करना शुरू कर देंगे। और जैसा प्यार, जैसा सपोर्ट आप अब तक करते आए हो, वैसे ही आप मेरे साथ बने रहेगा। Love you all, thank you, bye bye, have a nice day.